तो फ्रेंड, कोई भी त्यौहार हो दही बड़ा तो सबके घर बनता ही बनता है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ दही बड़ा, या फिर आप बोल सकते हैं dahibhalla की recipe. तो आप मेरा वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, तब आपको समझ में आएगा इतने ज़्यादा सॉफ्ट दही बड़ा कैसे मैंने बनाए हैं। तो ठीक है, तब चलिए स्टार्ट करते हैं दही बड़ा की recipe. उससे पहले मैं यहाँ बताना चाहती हूँ, मैं आज मीठा चटनी, इमली का मीठा चटनी है वो भी बनाना सिखाऊंगी। और जो चाट मसाला घर में कैसे बनाए जाते हैं वो भी बहुत ही टेस्टी, जिसमें आप कोई भी चीज़ में मिलाइए चाट मसाला बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हो जाते हैं। चाहे आप गोलगप्पा में डालिए, चाहे कुछ नमकीन में डालिए, चाहे पकौड़े में डालिए, बहुत ही टेस्टी बनती है चाट मसाला। तो इस recipe को आप पूरा देखिएगा, नहीं तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो उसके पहले मेरे वीडियो के नीचे एक लाइक कीजिएगा और जो न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं। ये हम लिए हैं उड़द दाल, करीब एक पाव है। ये हम चार घंटा पहले रात को भिगो लिए थे। भिगोने के बाद जैसे ही पूरा भीग जाए उसको ग्राइंड कर लिए हैं। आप देख सकते हैं ग्राइंड करने के बाद हम इसको आठ घंटा के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दिए थे रात भर। तो फ्रेंड, इसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे। उसके बाद एक जगह में पानी लेके चेक करेंगे हम, यदि वो तैर रहा है तो इसका मतलब मेरा पकौड़ा ठीक सॉफ्ट बनेगा। तो हमें ऐसे ही रखना है। तो उसके ऊपर हम नमक देंगे और चाट मसाला दे के अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेते हैं। और मेरा बैटर तो ऐसे ही आप देख सकते हैं, बैटर पूरा फूल चुका है। अब हम उसमें पकौड़ी तल लेंगे सारा। हम छोटा छोटा गोल गोल कर रहे हैं, आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। आप चाहे उसमें डिज़ाइन भी दे सकते हैं, जैसे गोल गोल करके बीच में गड्ढा वाला वो भी डिज़ाइन दे सकते हैं। पर ये बहुत इजी तरीके से हम बनाएंगे आज आपको, जो आपको कोई परेशानी नहीं हो और आपको कोई दिक्कत नहीं आए। आप देख सकते हैं दही बड़े मेरे कितने अच्छे फूल गए हैं और आपको मैं तोड़ के भी दिखाऊंगी एक, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। छूने से ही आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा अंदर से पूरा फूला फूला टाइप के कितने ज़्यादा नरम बन के रेडी हुए हैं। तब हम लेंगे गरम गुनगुना पानी, उसमें हम सारा को डाल देंगे। तो हम अभी डाले नहीं थे, तो आपको दिखाने के लिए जो कितने ज़्यादा सॉफ्ट हुए हैं। उसके बाद हम डाल लिए हैं। पाँच मिनट बाद इसका पानी हल्का सा दबा दबा के हम पानी इसमें सारा निकाल लेंगे। सारा को निकालने के बाद आप देख सकते हैं और भी ज़्यादा नरम हो गए हैं। अब हम दही लेंगे, फ्रेश वाला, खट्टा वाला दही नहीं लेंगे, फ्रेश वाला दही लेंगे। उसमें हम चीनी मिक्स करेंगे दो चम्मच और उसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे। फेंटने के बाद हम इसमें दो चम्मच चाट मसाला मिलाएंगे, वो भी घर का बना हुआ है। और आप और एक चम्मच नमक डालेंगे। आप देख सकते हैं इसको सारा को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें एक एक करके हम सारा दही बड़ा डालते जाएंगे। डालने के बाद इसको हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे, दो घंटा रेस्ट के लिए। तब तक हम चलिए मसाला का आपको recipe दिखा देते हैं। यहाँ हम जीरा लिए हैं, लाल मिर्च, तेज़पत्ता, काली मिर्च और कुछ गरम मसाला लिए हैं। उसको कढ़ाई में हम सारा को डाल देंगे। डालने के बाद अच्छी तरह से उसको भून लेंगे। और ये धनिया लिए हैं, सौंफ लिए हैं कुछ, सारा को हम डाल के उसके बाद हम नमक लेंगे, काला नमक लेंगे और ये सादा नमक, दोनों को मिक्स करके अच्छी तरह से भूनेंगे। इसको जलाएंगे नहीं, एकदम धीमी आंच में अच्छी तरह से भूनेंगे। और ये है जवान, उसको भी हम थोड़ा देर बाद डालेंगे। डालने के बाद सारा को एक साथ हम भून लेंगे। भूनने के बाद ठंडा कर लेंगे। देखिए मेरा भुना हुआ हो गया, इसको हम ठंडा कर लिए हैं। उसके बाद ग्राइंडर जार में डाल के इसको पीस लिए। आप इसको बनाइए और बहुत ही टेस्टी ये चाट मसाला बन के रेडी होता है। चलिए अब हम इमली का मीठा चटनी बनाते हैं। इसके लिए हम इमली ले लिए, इसको अच्छी तरह से धो लेंगे। धोने के बाद इसको पानी में दस मिनट के लिए भिगो के रख देंगे। उसके बाद हम प्योरी निकाल लिए। अब देखिए इसका जरा कचरा सब हम निकाल दिए। उसके लिए हम छोंक लगाएंगे, जीरा डाल के छोंक लगा लिए। इसमें हम सारा मसाला मिक्स करेंगे, हल्दी पाउडर थोड़ा, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर। उसको मिक्स करने के बाद हम चीनी डालेंगे, इसमें नमक डालेंगे, चीनी दो चम्मच डालेंगे, सॉरी दो कटोरी चीनी डालेंगे हम अपने मीठा अनुसार। आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो ज़्यादा मीठा कीजिएगा। तो उसके बाद थोड़ा सा फुटाएंगे। उसके बाद मेरा जो चटनी है वो रेडी है। बहुत ही टेस्टी बनता है, जो गोलगप्पा में मिलता है वही ये चटनी है, बहुत ही टेस्टी है। आप लोग ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। तो मेरा दो घंटा हो चुका है, अब हम सर्व के लिए चलते हैं। आप देख सकते हैं कितने आसान तरीके से हम बना के रेडी किए हैं। आप भी ऐसे घर में बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अब हम एक एक करके रख लेंगे। उसके बाद हम ऊपर में दही डाल के रख देंगे। ये मेरा देख सकते हैं उसके ऊपर, और प्लेन वाला जो दही है इसमें हल्का हम मीठा दे के रखे हुए थे, वो दही हम डालेंगे सबके ऊपर, देख सकते हैं, वाह। उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर हरी चटनी। ये हरी कोई दिए हरी चटनी का recipe चाहिए तो मेरे चैनल में जाइए, हरी चटनी का recipe दिया हुआ है, आप लोग वहाँ से देखिए। और उसके ऊपर हम डालेंगे मीठा चटनी, इमली का। ये चटनी तो मैं ऐसे ही खा लेती हूँ, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है, आप यकीन मानिए। ये दही बड़ा बहुत ही टेस्टी बने हैं। और उसके ऊपर हम चाट मसाला छिड़क देंगे। वाह, अरे वाह, दुकान से भी अच्छा है। मैं और एक प्लेट आपको लगाती हूँ, जैसे दुकान में देते हैं, मैं आपको वैसे भी लगा के एक दिखा लेती हूँ प्लेट। सारा को हम डालेंगे, दुकान जैसा फीलिंग आए इसीलिए मैं आपको ये वाला दिखा रही हूँ, जो दुकान में जैसे हम लोग बाहर मार्केट में खाते हैं उसी टाइप का। दही डालने के बाद चटनी डालेंगे, बहुत ही टेस्टी बनता है दही भल्ला। मेरा तो मुंह में पानी आ रहा है, आप लोगों का कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सेम प्रोसेस में हम डालेंगे चटनी, इमली का चटनी, और उसके ऊपर चाट मसाला छिड़क देंगे। छिड़कने के बाद मेरा दही बड़ा रेडी। आ जाइए, आप लोगों को इनवाइट है दही बड़ा खाने के लिए। वाह, सही बताऊँ मेरा मुंह में पानी आ रहा है। तो वीडियो कैसा लगा फ्रेंड ज़रूर बताइए कमेंट करके। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, tata, bye bye.